Hello students, so today we are talking about IIST placements 2022 and in uh, future. तो आ, आप लोगों ने देखा होगा यूट्यूब पे अभी खूब चल रहा है कि IIST में डायरेक्ट इसरो में प्लेसमेंट नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, वैसे नहीं होगा। तो क्या रियलिटी है, चलिए जान लेते हैं। तो उसके अंदर जो है इतने दिन क्या था, IIST का जो है बॉन्ड था एक, यानी कि कनेक्शन था इसरो के साथ, जो कि डायरेक्ट IIST के बच्चों को उठाता था। ओके, लेकिन अभी वहाँ से जो है वो बॉन्ड कट कर दिया गया है। ओके, सो अब क्या IIST में प्लेसमेंट नहीं होगा इसरो इसरो के डायरेक्ट? तो ऐसा कुछ नहीं है, प्लेसमेंट होगा, लेकिन उसके लिए भी कुछ रूल्स हैं। ओके, हमारा एजुकेशन सिस्टम तो चेंज नहीं होता, लेकिन मतलब जॉब के लिए रूल चेंज होते रहते हैं हमेशा। ओके, एजुकेशन सिस्टम को चेंज नहीं करते क्योंकि हमारा देश ही ऐसा ही है। ओके, तो जान लेते हैं क्या सारा सिस्टम है, कैसे आपका प्लेसमेंट होगा। सो स्टूडेंट, इसके लिए रिक्वायरमेंट है, जो भी बच्चे IIST में पढ़ रहे हैं या फिर इन फ्यूचर पढ़ेंगे, तो उनको जो है फर्स्ट से लेकर जो सिक्स सेमेस्टर होता है उस तक उनके एटलीस्ट सेवन CGPA तो होने ही चाहिए, सेवन पॉइंट जीरो CGPA। क्योंकि बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं ना कि पहले जो बेसिक पढ़ाई वो करते नहीं है, और फिर जो आगे के जो दो तीन सेमेस्टर होते हैं उसमें जचा के पढ़ाई करते हैं और फिर वो अच्छे परसेंटाइल ले लेते हैं लास्ट में, तो उनका जो है वहाँ पे एक्यूरेसी मिल नहीं पाती जॉब वगैरह के अंदर। तो जो भी इसरो की टीम है, ओके, कमेटी है, उन्होंने ये डिसाइड किया है कि जो भी स्टूडेंट्स IIST के अंदर पढ़ रहे हैं उनके एटलीस्ट seven point zero CGPA six semester तक होने चाहिए। ओके, seven point zero CGPA six semester तक होने चाहिए, और अगर वो आठवें सेमेस्टर कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद में उनके जो CGPA है वो सेवन पॉइंट फाइव होने चाहिए। अगर ऐसा होता है तो डायरेक्ट प्लेसमेंट नहीं होगा, इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू को अगर वो लोग करेक्ट कर लेते हैं तो इस वो इसरो हेडक्वार्टर के अंदर उनको जॉब मिल जाएगी, as a engineer, as a जो भी वहाँ की जॉब्स होती हैं आपकी फील्ड के अकॉर्डिंग उनको जॉब मिल सकती है। और अगर आप लोग इंटरव्यू करेक्ट नहीं पा-, पाते हैं तो IIST का कोई मतलब प्लेसमेंट वगैरह वो वाला सिस्टम नहीं है इस बार, ये वाला सिस्टम है। ओके, सो जो भी बच्चे IIST में पढ़ रहे हैं तो यार उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया के यूनिक इंस्टीट्यूट के अंदर पढ़ रहे हो तुम लोग और तुमको घबराने की क्या ज़रूरत है, तुमको कोई भी उठा लेगा, कोई भी कंपनी, ठीक है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस पढ़ाई लिखाई करो। और एटलीस्ट सबसे ज़्यादा जो रोचक चीज़ें जो लगती है IIST की मुझे वही Aerospace Departm है।
तो यार आप लोगों के अगर कोई इसरो के स्टूडेंट्स भेज रहे हो, कोई प्रोजेक्ट वगैरह पे वर्क कर रहे हो तो मेरे साथ भी जुड़ सकते हो okay and I am as an aerospace engineer I am an I I T N okay so चलिए मिलके शुरू करते हैं कुछ नया। ओके सो आप लोग जो है जस्ट इंटर्नशिप वगैरह पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करें। जस्ट लाइक इंडिया में कुछ अभी जस्ट स्टार्टअप भी स्टार्ट हो रहे हैं प्राइवेट के अंदर 2020 में भी कुछ कुछ स्टार्टेड हुए हैं। 2021 में लॉकडाउन था तो बहुत ही कम स्टार्ट हुए हैं। और अभी जो है एरोस्पेस के अंदर थोड़ा सा बहुत ज़्यादा स्कैम चल रहा है इंटर्नशिप का। बहुत सारी कंपनीज़ है जो कि बोलती है वर्चुअल इंटर्नशिप आपसे एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपए तक ले रहे हैं वो और एटलीस्ट मतलब वो बहुत ही रॉन्ग तरीका है। वो कोर्सेज कंप्लीट करवा रहे हैं, वो कोई इंटर्नशिप नहीं होता। मैंने एक वीडियो बनाया है इंटर्नशिप क्या होता है, Reality Of The Internship, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप लोग चेक करें कि रियलिटी के अंदर इंटर्नशिप होता क्या है। ओके, वो लोग एक्चुअल में फ्रॉड कर रहे हैं और आप लोग ऐसे फ्रॉड से ना फंसे, क्योंकि वो क्या करते हैं ना कि वो आपको बोलते हैं हम आपका ऑनलाइन जो है गूगल मीट पे इंटर्नशिप करवाएँगे, ऐसे कोर्सेज करवाएँगे, हमारी एक्सपर्ट टीम करवाएगी। और बहुत सारे बच्चे तो एटलीस्ट आजकल जो एस्ट्रोनॉमी वाला क्लब बना रहे हैं, क्लब बना के स्टूडेंट एम्बेसडर एम्बेसडर प्रोग्राम स्टार्ट करके बच्चों को बोल रहे हैं कि हमारे प्रोग्राम की रीच बढ़ाइए। कि स्पेशली ये सारे के सारे कांड वेल्लोर वाले ही करते हैं। ओके, अभी भी बहुत सारे प्रोग्राम स्टार्ट कर रखे हैं उन लोगों ने, चाहे वो जो भी कांड होते हैं सारे पता नहीं वहाँ पे क्यों जाते हैं इतने इंटेलिजेंट लोग। ओके, और हमारा देश का वैसे स्मार्ट इंस्टीट्यूट भी है एजुकेशन आई मतलब अगर बंदे वहाँ के देखे ना तो बहुत रियली ऑसम राइट क्योंकि लिंक्डइन वगैरह पे चेक किया करो फ़र्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स का लिंक्डइन प्रोफ़ाइल इतना गजब का बन जाता है ना कि लोकल इंजीनियरिंग कॉलेज वाले तो फोर्थ ईयर तक रेज्यूमे तो क्या वो जो है ना रेज्यूमे भी नहीं बना पाते, उनका पाइथन का कोड तो क्या लिखेंगे वो लोग। ओके स्टूडेंट्स तो मेरा नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, अगर कोई IIST से एरोस्पेस डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स एटलीस्ट सेकेंड ईयर वाले, फ़र्स्ट ईयर, थर्ड ईयर वाले भैया या फिर फोर्थ ईयर वाले भैया कोई भी अगर वॉच कर रहे हो तो मेरे से कांटेक्ट कर सकता है। Okay, special product in aerospace specialization and other drone, अभी जो है गवर्नमेंट ने ड्रोन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा फोकस किया है, तो जितने भी बच्चे आईआईटी के अंदर है, IIST में है, वो इस डिपार्टमेंट पर बहुत ही ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर के अंदर ग्रोइंग इंडस्ट्री है, सभी को पता है, drone technologies, space satellites, satellites और जस्ट एस्ट्रोनॉमी का तो करना ही क्या, right. Thank you, thank you so much. और एक जो टा, टाटा इंस्टीट्यूट वगैरह उसके भी वर्कशॉप वगैरह चलते रहते हैं एस्ट्रोनॉमी में, तो आप वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मतलब एक्सपीरियंस फैकल्टी वहाँ पे होती है, आई थिंक बहुत अच्छे वेबिनार्स होते हैं उनके, ठीक है, मैंने भी बहुत सारे अटेंड किए उनके। Thank you.